Good morning student, this is a video lecture for class 10. I am going to continue geography subject chapter 2 forest and wildlife. So student, I am starting new chapter and this is a lecture number 1. ये वाइल्ड लाइफ चैप्टर आप क्लास नाइन में पढ़ चुके हैं तो उसमें आपने क्या पढ़ा था number of species of plant animal species पढ़ा था और टाइप ऑफ वेजिटेशन पढ़ा था tropical evergreen forest thorn and shrub forest deciduous forest mangrove forest तो उसमें फॉरेस्ट के बारे में पढ़ा था। आज हम इसमें पढ़ेंगे नंबर ऑफ स्पीसीज एनिमल्स के बारे में पढ़ेंगे कि जो ऐसे एनिमल्स काफ़ी लुप्त हो गए हैं या जो अभी एग्जिस्ट होने के कगार पे हैं, जो गायब होने के कगार पे भी हैं। तो बायोडाइवर्सिटी और बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी क्या होती है, दोनों एक ही नाम है। इसका मतलब क्या होता है कि जो वाइल्ड लाइफ है, जो एनिमल्स हैं और कल्टीवेटेड स्पीसीज जो किसी द्वारा, जो किसानों द्वारा जो खेती की जा रही है, तो इन सबको मिला जुला के फंक्शन, मतलब इन दोनों को मिलाने का बैलेंस है। बायोडाइवर्सिटी में प्लांट भी आएंगे, एनिमल भी आएंगे। तो ये जो वाइल्ड लाइफ में एनिमल क्रिएट होते हैं वो, और जो हमारे द्वारा प्लांट स्पीसीज क्रिएट की जाती है वो, तो इन सबको मिला के हम बायोडाइवर्सिटी कहते हैं, ठीक है। और ये इमेज है जो कि डिफॉरेस्टेशन की इमेज है, फॉरेस्ट की लग रही है। देखिए इंट्रोडक्शन स्टार्ट करते हैं। जो चीज़ें हैं अंडरलाइन हैं या बोल्ड है उस पर भी ध्यान दीजिएगा, तो इस, इस पे ये आप चीज़ें नोट ज़रूर करें। इसलिए we share this planet with millions of other living beings. हम अपने इस प्लानट को किससे, बहुत सारे एनिमल्स या बहुत सारे ऐसे लिविंग स्पीसीज हैं जिनके साथ हम ये शेयर करते हैं अपनी इस प्लेनेट को, अर्थ को। हम भी रहते हैं इसमें, एनिमल्स भी रहते हैं इसमें, बैक्टीरिया भी रहते हैं, ट्री प्लांट सब रहते हैं। तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म, छोटे से छोटी चीज़ें, एलिफेंट, वेल जैसी चीज़ें भी इसी प्लेनेट पे हैं, तो हम उनके साथ यहाँ पर रहते हैं। और ये एक बायोडाइवर्सिटी का अच्छा एग्जाम्पल है। और इंसान जो है या ह्यूमन बीइंग है वो क्या है, इंटरडिपेंड है। किस पे हम लोग एक दूसरे पे डिपेंडेंट हैं, इसी को बायोडाइवर्सिटी कहते हैं कि हम एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते। तो इकोलॉजिकल सिस्टम जिससे क्रिएट होता है, यानी कि इकोलॉजिकल बैलेंस रहता है। अगर ह-, हरे पेड़ पौधे नहीं रहेंगे तो जो उनको खाने वाले एनिमल्स हैं, गोट, शीप, ये सब क्या होगा इनका। और अगर वो नहीं रहेंगे तो जो उनको खाने वाले स्पीसीज हैं जैसे एनिमल्स हैं, टाइगर, लॉयन, तो उनका क्या होगा। तो ये सब क्या एक दूसरे पे इंटरडिपेंडेंट है। तो ह्यूमन बीइंग फल फ्रूट्स पे भी डिपेंडेंट है। उसी तरह से हम एक दूसरे पे डिपेंड करते हैं। ये हमारा इकोलॉजिकल सिस्टम है। Example plant, animal, micro organism, ठीक है। हमें एयर चाहिए सांस लेने के लिए, हमें एयर चाहिए, वाटर चाहिए पानी पीने के लिए, और हम इन सब के बिना सर्वाइव नहीं कर सकते। हमें सॉइल चाहिए, किस लिए? क्रॉप्स के लिए, हमें खेती करने के लिए, हमें अपने फूड को उगाने के लिए हमें सॉइल भी चाहिए। तो फॉरेस्ट इसमें एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इकोलॉजिकल सिस्टम में। जंगल बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट है, ठीक है। ये प्राइमरी प्रोड्यूसर है हमारे लिविंग बीइंग के लिए। प्राइमरी मतलब सबसे पहला प्रोड्यूसर जो कि फॉरेस्ट है। टॉपिक आपका स्टार्ट होता है flora and fauna in India. तो फ्लोरा जो रेफर करता है स्टडी अबाउट प्लांट और फौना मतलब एनिमल की स्टडी करता है, तो इससे रिलेटेड होता है। तो हमारे जो इंडिया में इन दोनों का मिला जुला संगम है, हमारे देश में सब चीज़ें हैं। तो इंडिया में प्लांट और एनिमल्स दोनों पाए जाते हैं। इंडिया क्या है? One of the world richest countries in term of vast array of biological diversity. India का बहुत हाँ, हर तरफ से बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी में ये बहुत बड़ा देश में आता है। तो this is a possible twice और thrice number of year of discover, ठीक है। हमने इसमें काफ़ी स्टडी कर चुकी है वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेज इंडिया के बारे में, और हमारे यहाँ पर बहुत तरह के स्पीसीज पाए जाते हैं। आपने वाइल्ड लाइफ चैप्टर में पढ़ा था कि हमारे यहाँ लॉयन और टाइगर दोनों पाए जाते हैं, ठीक है। और हमने <clears throat> बहुत सारे जैसे तिब्बतन एसिस का नाम पढ़ा था कि कौन कौन से एनिमल्स पाए जाते हैं। तो <clears throat> मैं मंकी, एलिफेंट, रैबिट, बहुत तरह की स्पीसीज, रैट, ये सब पाए जाते हैं। और वो you may have realise important of this resources in our daily lives. तो हमारे लाइफ में भी बहुत इंपॉर्टेंट है फॉरेस्ट का योगदान। तो this diverse flora and fauna so will integrate our daily life. We take this for granted and but they under great stress mainly due to the. सुनिए कि हम इसको ये सोचते हैं कि हम अपने अपने पर्याप्त अपनी चीज़ों के लिए, हम अपने स्वार्थ के लिए इनका जैसे चाहें वैसे अनुचित उपयोग कर सकते हैं। मतलब हम अपने इसको सोचते हैं ऐसे गारंटी है, हमें तो विरासत मिली है, हम इसको चाहे जितना यूज़ कर सकें, जितना जंगल काट सकें। लोग अपने फ़ायदे के लिए एनिमल हंटिंग करते ही हैं, इसलिए। तो some estimator suggested that at least ten percent of India recorded wild flora and twenty percent of its mammals are on the threatened list. तो हमारे देश में अनुमान लगाया गया कि दस प्रतिशत जो वन है, वनस्पतियाँ टाइप की जो फ्लोरा है, और जो बीस प्रतिशत वो क्या है, मैमल्स, ये खतरे में है, ये खतरे में है। तो many of this would now be category as critical, खतरे में है। जैसे कि उनमें नाम क्या है, चीता है, पिंक हेडेड डक है, और mountain squirrel, forest spotted owlet, ये जितने भी रेड कलर से हाईलाइटेड किए हैं, ये सारे एनिमल्स हैं जो हमारे हमारे इसमें खतरे की कगार में है मतलब ख़त्म होने की कगार में है और ऐसे एक ग्रास का भी नाम दिया है काफ़ी। नाम देखिए, क्या है इसका? हुबैद्रिया, ये स्पीसीज जो है ग्रास की भी है। तो ये सब हमारे ऐसे एग्जिस्टेंस जो नहीं करने वाले हैं, ठीक है। हेप्टान्यूस हुबरिया, ये जो है ग्रास का नाम है, ठीक है। जैसे आप ये सुनिए कि हमारे इस चीज़ को प्रकृति के लोगों को संसाधन के लिए एक ऐसा बना दिया गया कमेटी जिसमें हम उसको उस स्पीसीज में उसमें डाल सकते हैं। जैसे नॉर्मल स्पीसीज IUCN जो ये कमेटी बनाई गई किसके अंतर्गत International Union for Conservation of Natural and Natural Resources. तो इसका फुल फॉर्म याद कर लीजिएगा कि ऐसे स्पीसीज के को हम अलग अलग कैटेगरी में डाल दिए हैं। एक है नॉर्मल स्पीसीज जो कि वैसी जातियाँ जिसमें जिनकी जो संख्या है रहने की वो नॉर्मल है, मतलब सामान्यतर है। तो ऐसे कौन से हैं पशु? देखिए उसमें साल, कैटल, पाइन और रोडर। तो ये सब एनिमल्स हैं जो हमारे इसमें नॉर्मल स्पीसीज में आते हैं, मतलब इनको भी बचाव में रखना, ये भी ख़त्म होने के कगार में है, इन्हें कहते हैं normal species. Endangered species, endangered species कौन कौन सी हैं? ऐसे एनिमल जो संकटग्रस्त हैं, ऐसे जीव लुप्त होने के खतरे में हैं, ठीक है, जिसे हम उनके विषम परिस्थितियों में इनकी संख्या धीरे धीरे कम होती जा रही है, जो ऐसे परिस्थिति होती जाती है इसमें संख्या कम पाई जा रही है इनकी। अगर इनको <clears throat> जीवित रखना होगा तो <coughs> तो हम <coughs> इसमें हमें काला हिरन है, जैसे मगरमच्छ है, भारतीय जंगली गधा है, ये सब क्या लिखा है, black duck, crocodile, Indian wild ass और Indian rhino, lion trail and ये सब जो भी स्पीसीज आपको ये सब स्पीसीज के नाम याद रखने होंगे। इसे कहते हैं एक शेर पूंछ वाला बंदर, संघाई। तो ये संघाई किस टाइप का एनिमल है? मणिपुरी हिरन होता है ये, ठीक है। तो ये सब आपको एग्जाम्पल याद करना होगा। ये इंडेंजर स्पीसीज में है जो एकदम ख़त्म होने के कगार में है। एक को क्या है, नेक्स्ट हम पढ़ते हैं वुनरेबल स्पीसीज। ये स्पीसीज <clears throat> वैसी जातियाँ जिनकी संख्या घट गई है, मतलब घटती जा रही है एकदम। अगर इनकी संख्या पर विपरीत प्रभाव पड़ा, मतलब गलत प्रभाव पड़ा, तो उससे क्या हो गई, इनकी स्थिति नहीं बदली तो इनकी संख्या एकदम ख़त्म होने में चली जाएगी। तो इनमें हम कौन से ऐसे जानवर को सम्मिलित किए हैं, जैसे ब्लू शिप, नीली भेड़ होती है, एशियाई हाथी, ठीक है, और ग, और गैंगेटिक डॉल्फिन यानी कि गंगा नदी की डॉल्फिन, ऐसी चीज़ें लिख लीजिए। गैंगेटिक डॉल्फिन मतलब गंगा नदी वाली जो डॉल्फिन होती हैं, इनको हम इसमें वनरेबल स्पीसीज में डालते हैं, वनरेबल स्पीसीज में, ताकि ये ख़त्म होने का अगर ध्यान नहीं जाए तो एकदम ही ख़त्म हो जाएंगी। <clears throat> देखिए नेक्स्ट, और ये हो गया वनरेबल स्पीसीज। अभी आप तीन स्पीसीज पढ़े हैं, हम कल बाकी बात तो स्पीसीज की भी करेंगे, इसमें दो तीन स्पीसीज और बाकी रह गई हैं, ठीक है। तब तक आप इतना पढ़िए, समझिए, लर्न करिए, कॉपी में नोट्स बनाइए और इतना लर्न कर लीजिए। ये चैप्टर आपके पीटी में आएगा ही, ठीक। Thank you.